Hello friend, welcome to my channel. गले का डिज़ाइन बनाने के लिए चकोर शेप में कटा हुआ हमने दो कलर का कपड़ा लिया है। कपड़े की लंबाई और चौड़ाई आपको नाप लेनी है। ये देखिए, कपड़े को हम ऐसे फोल्ड करेंगे। अब हम दूसरे कलर के कपड़े को फोल्ड करेंगे और पहले वाले कपड़े में ऐसे ज्वाइंट करके इसके किनारे के साइड में सिलाई चला देंगे। यहाँ से हम धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से हमें ऐसी चार डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेनी है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नई डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें। तो ये देखिए, ऐसी हमने चार डिज़ाइन बना ली है। अब डेढ़ इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े के ऊपर हम डिज़ाइन को यहाँ पर लगाएँगे और इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से थोड़ी थोड़ी दूरी पे डिज़ाइन को लगा लेना है और सिलाई चला लेनी है। यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। अब हमें डिज़ाइन को ऐसे सीधा करना है। ये देखिए, डिज़ाइन को ऐसे सीधा करेंगे। फिर यहाँ से हम कपड़े को फोल्ड करके डिज़ाइन के ऊपर लगाएँगे और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। धागे को कट करने के बाद सारे डिज़ाइन को ऐसे अलग-अलग भागों में बांट लेंगे। अब हमें एक लंबा सा कपड़ा लेना है। कपड़े की लंबाई और चौड़ाई कितनी है ये नाप लेते हैं। कपड़े की लंबाई हमने 16 इंच ली है और इसकी चौड़ाई कितनी है ये देखिए, चार इंच कपड़े की चौड़ाई है। कपड़े के पीछे हमने इस्त्री की सहायता से बकरम को चिपकाया है। अब हम कपड़े के ऊपर डिज़ाइन को यहाँ पर ऐसे लगाएंगे और इसके बीच में सिलाई चला लेंगे। चारों डिज़ाइन को हमें एक दूसरे में ऐसे ज्वाइंट करते हुए बीच में सीधी सिलाई चला लेनी है। यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हम डिज़ाइन के किनारे के साइड से सिलाई चला लेंगे। एक साइड में सिलाई चलाने के बाद अब हम डिज़ाइन के दूसरे साइड में सिलाई चला लेंगे।
डिज़ाइन के दोनों साइड में सिलाई चलाने के बाद अब हमें सूट का कपड़ा लेना है। सूट के कपड़े में फ्रेंड हमने इस्त्री की सहायता से ऐसे बकरम को चिपकाया है। बकरम की लंबाई और चौड़ाई कितनी है ये नाप लेते हैं। लंबाई हमने साढ़े पंद्रह इंच ली है और इसकी चौड़ाई हमने पाँच इंच ली है। बीच में से हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए, अच्छे से बीच में से फोल्ड करना है। फिर यहाँ से हमें एक इंच की लंबाई पे टिक लगाना है। अब हम एक इंच दो पॉइंट की चौड़ाई पे ऐसे टिक लगाकर लाइन अप कर लेंगे। स्केल की सहायता से हम यहाँ से एक बराबर में लाइन अप कर लेंगे। यहाँ से लाइन अप करने के बाद अब हम यहाँ अंदर की तरफ में तिरछी में लाइन अप कर लेंगे। अब हमें इसकी कटिंग करनी है। पहले बीच में से ऐसे कट करेंगे, फिर तिरछी वाली लाइन को ऐसे कट कर लेंगे। इस तरीके से डिज़ाइन की कटिंग करने के बाद अब हम कपड़े को ओपन करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से हमने डिज़ाइन की कटिंग की है। जिस शेप में हमने कटिंग की है बिल्कुल उसी शेप में कपड़े को ऐसे फोल्ड कर लेंगे और इसे अच्छे से इस्त्री कर लेंगे, जिससे हमारा कपड़ा परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। तो ये देखिए हमने कपड़े को अच्छे से इस्त्री कर लिया है। अब हम इसे सीधा करेंगे। कपड़े को सीधा करने के बाद अब हम इस कपड़े में डिज़ाइन को ज्वाइंट करेंगे। तो ये रहा हमारा डिज़ाइन। डिज़ाइन को हमें अंदर की तरफ यहाँ पर लगाना है। दोनों डिज़ाइन को ज्वाइंट करने से पहले फ्रेंड हमें डिज़ाइन में पाइपिंग लगाना है। तो पाइपिंग लगाने के लिए हम एक इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे, इसे फोल्ड करके यहाँ अंदर की तरफ ऐसे लगाएंगे। यहाँ से हमें एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। सिलाई चलाते समय इस बात का ध्यान रखें किनारे की साइड में हल्का सा हमारा दूसरे कलर का कपड़ा दिखना चाहिए। यहाँ पर हम सिलाई को स्टॉप करेंगे और नीचे की तरफ में ऐसे सिलाई चला लेंगे। अब हमें इस साइड में भी फ्रेंड पतला पाइपिंग लगाना है। तो ये देखिए कपड़े को फोल्ड करके अंदर की तरफ ऐसे लगाएंगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नई डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें। यहाँ से धागे को कट करेंगे और यहाँ पर भी हल्का सा हमें सिलाई चला लेनी है, जिससे हमारा डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठेगा।
अब हम एक्स्ट्रा कपड़े को यहाँ से कट कर लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें गले की कटिंग करनी है। गले की कटिंग करने के लिए सबसे पहले हम बकरम लेंगे। बकरम की लंबाई साढ़े आठ इंच है और इसकी चौड़ाई हमने दस इंच ली है। बीच में से हम बकरम को फोल्ड करेंगे और यहाँ से तीन इंच की चौड़ाई पे टिक लगाएंगे। गले की लंबाई नाप लेंगे। गले की लंबाई हमने छः इंच ली है, लेकिन आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा ले सकती हैं। स्केल की सहायता से दोनों साइड से लाइन अप कर लेंगे। अब हम यहाँ से हल्का सा गोल शेप देकर नीचे की तरफ नोखीला शेप में ऐसे लाइन अप करेंगे। अब हम यहाँ से ऐसे हल्का सा गोल शेप में लाइन अप करेंगे। इस तरीके से लाइन अप करने के बाद अब हम इसकी कटिंग करेंगे। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। इस तरीके से डिज़ाइन की कटिंग करने के बाद हमारे डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके का आएगा। डिज़ाइन को हम इस्त्री की सहायता से कपड़े पे ऐसे चिपका देंगे। जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में किनारे के साइड से कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सिलाई चलाकर इस लाइन को कंप्लीट कर लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम धागे को कट करेंगे और इस डिज़ाइन को सूट के कपड़े में ज्वाइंट करेंगे। तो ये रहा हमारा सूट का कपड़ा। सूट के कपड़े को हमें उल्टा करना है। ये देखिए, सूट के कपड़े को ऐसे उल्टा करेंगे और यहाँ गले की डिज़ाइन को ऐसे लगाएंगे। गले की डिज़ाइन को ऐसे लगाकर डिज़ाइन के बीच में सीधी सिलाई चलाएंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हमें डिज़ाइन के ऊपर यहाँ से सिलाई चलानी है। सिलाई चलाते समय डिज़ाइन को और कपड़े को परफेक्ट शेप में बैठाते रहें, जिससे आपके डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आएगी और आपका डिज़ाइन इजीली तैयार होगा। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद सिलाई के हल्के से बगल में एक्स्ट्रा कपड़े को ऐसे कट कर लेंगे। डिज़ाइन को प्रॉपर शेप में फोल्ड करने के लिए यहाँ कोने की साइड में हल्का सा कपड़े को कट करेंगे और डिज़ाइन को फोल्ड करके सीधा करेंगे। तो ये देखिए, डिज़ाइन को परफेक्ट शेप में बैठाते हुए फोल्ड करके सीधा कर लेंगे। अब हम डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलाएंगे। सिलाई की स्टार्टिंग हमें यहाँ से करनी है।
इस लाइन को कंप्लीट करते हुए हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमें डिजाइन में मार्केट वाले बटन को लगाना है। तो मार्केट जैसा बटन घर पे बनाने के लिए हमने शर्ट का बटन लिया है। ये देखिए, शर्ट के बटन को हमें कपड़े में ऐसे फोल्ड करना है और धागे की मदद से हमें कपड़े को अच्छे से लॉक कर देना है। अब हम धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। सुई धागा की मदद से हमें डिजाइन में ऐसे बटन लगाकर तैयार कर देना है। इसी के साथ हमारा ये neck design कंप्लीट हो चला है। आपको ये डिज़ाइन कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ। Thanks for watching my video.